नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. माँ लक्ष्मी अगर किसी पर मेहरबान हो जाए तो जीवन में उसे किसी भी प्रकार की कमी नहीं रहती। इसीलिए माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए सभी तरह से हम उन्हें पूजा अर्चना कर, उनकी उपासना कर उनका आशीर्वाद चाहते हैं। और माँ लक्ष्मी वैभव यश की देवी भी हैं। माँ दुर्गा की तीन शक्तियों में एक है माँ लक्ष्मी, जो कमल पुष्प पर विराजमान रहती हैं और उनकी हथेलियाँ खुली हुई रहती हैं, जिससे कि धन वर्षा होती रहती है। माँ लक्ष्मी का मंत्र जिसके जप करने से आप माँ की कृपा भी पा सकते हैं और अगर आपके ऊपर कर्जा है, आप लाख प्रयास के बाद भी कर्ज नहीं चुका पा रहे, तो भी ये मंत्र अचूक फल देता है। इस मंत्र का जप करने से आपको सफलता भी मिलेगी और हो सके तो जब आप माँ लक्ष्मी को के सामने ये मंत्र जपें, तब आप माँ लक्ष्मी के सामने एक घी का दिया जरूर जलाइएगा और इस दिए में लाल धागे की बाती रखिएगा, ये आपके लिए ज़्यादा शुभ फलदायी होगा। इस मंत्र का जो हम आपको आज गुप्त मंत्र बताएंगे, जप करने से घर में कभी भी अन्न धन की कमी नहीं रहती और अगर इस मंत्र का जप आप स्फटिक की माला से करें तो इसके परिणाम शीघ्र अतिशीघ्र आपको मिलते हैं। कोई भी शुभ कार्य करने से पहले या किसी काम से घर से बाहर निकलने से पहले भी इस मंत्र का जप किया जा सकता है, क्योंकि ये मंत्र उन कार्यों में सफलता भी दिलाता है। क्योंकि माँ लक्ष्मी वहीं पर रहती हैं जहाँ शांति होता है, जहाँ खुशियाँ होता है, जहाँ लोग खुश रहते हैं, बेवजह के झगड़े लड़ाई नहीं करते, किसी से विवाद नहीं करते, जितना है उसी में संतुष्ट रहते हैं। माँ लक्ष्मी को मनाना आसान है, उनकी कृपा पाना भी आसान है, बस दिल से उनको मनाना होगा। एक बात हमेशा ही याद रखिए, जब भी आप माँ लक्ष्मी का मंत्र जप कीजिए, पहले भगवान श्री हरि की आराधना कीजिएगा, क्योंकि पति पत्नी के बीच जो रिश्ते हैं उनको आपको नहीं भूलना चाहिए। और जिस घर में सुख समृद्धि का वास होता है वहाँ पर पति पत्नी एक दूसरे के साथ अच्छे से रहते हैं, ये भी कटु सत्य है। तो चलिए अब हम आपका ज़्यादा समय न लेते हुए आज महालक्ष्मी का वो मंत्र बताते हैं और उस मंत्र का जप आप कैसे करेंगे। देखिए, ये मंत्र आप सुबह सुबह स्नान करके अपने पूजा स्थान पर बैठकर भी कर सकते हैं। और दूसरी बात, देवराज इंद्र ने स्वर्ग का राज्य प्राप्त किया था इसी मंत्र को जप कर, और कुबेर देव महाराज ने भी परम ऐश्वर्य को प्राप्त किया था इस मंत्र का जप करके। और महालक्ष्मी के इस मूल मंत्र के द्वारा, गुप्त मंत्र के द्वारा ही सबको अपना अपना राज्य मिला है। तो वो मंत्र है ओम श्रीं ह्रीं क्लीं ऐं कमलवासिन्ये स्वाहा।
ओम श्रीं ह्रीं क्लीं ऐं कमलवासिन्ये स्वाहा। इस मंत्र का जप आप ज़रूर करें, आपके जीवन में कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव। अच्छा लगे जानकारी तब लाइक कर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।